अब इस तरह के विभिन्न प्रश्न श्लोक के माध्यम से यक्ष ने युधिष्ठिर के समक्ष रखा। युधिष्ठिर विनम्रता पूर्वक यक्ष के प्रश्नों का उत्तर देते हुए कहते हैं। क्या कहते हैं? वे कहते हैं, अज्ञानेनावृत्तो लोकस तमसा न प्रकाशते, लोभात् त्यजति मित्राणि संगात स्वर्गम न गच्छति। इस तरह से श्लोक के माध्यम से ही युधिष्ठिर यक्ष के प्रश्नों का उत्तर देते हैं। युधिष्ठिर ने यक्ष को क्या उत्तर दिया, इसका हम अध्ययन करेंगे। सबसे पहले युधिष्ठिर के द्वारा जो यह प्रयुक्त श्लोक है, इस श्लोक में जो कठिन पद हैं उन कठिन पदों को पहले देखते हैं। पहला ही पद है अज्ञानेनावृत्तो, अज्ञानेन धन आवृत्तो, अज्ञानेन धन आवृत्तो लोकस तमसा, ये इतना एक संधि पद है, इनको अलग अलग करना है। तो अज्ञानेन धन आवृत्तः धन लोकः धन तमसा, इस तरह से एक पद में एक से अधिक संधियों का प्रयोग यहाँ पर हुआ है। तो अज्ञानेन धन आवृत्तो, अज्ञानेन धन आवृत्तः, यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। आवृत्तः धन लोकः, यहाँ पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। लोकः धन तमसा, यहाँ पर भी विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। इसी तरह से नीचे की पंक्ति में हम देखते हैं संगात स्वर्गम, संगात धन स्वर्गम, यहाँ पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। अब जो पद आए हैं उन पदों का निर्माण कैसे हुआ और उनका अर्थ क्या है ये देखते हैं। अज्ञानेन, तो अज्ञानेन ये शब्द कैसे बना है? ज्ञान मूल शब्द है, इसमें तृतीय विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है और साथ ही अ उपसर्ग का योग हुआ है। तो इस तरह से ज्ञान का विलोम हो गया क्या पूछा जा सकता है। ज्ञानेन इति पदस्य विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, तो उत्तर क्या होगा? तब यहां पर हम उत्तर कहेंगे ज्ञानेन इति पदस्य विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति अज्ञानेन। तो ज्ञान मतलब होता है जानकारी और अज्ञान मतलब नहीं जानना, और ज्ञानेन ज्ञान से और अज्ञानेन अज्ञान से, आवृत्तो आवृत्तः ढका हुआ या आच्छादित, लोकः संसार, तमसा तमस मूल शब्द है, तृतीय विभक्ति एक वचन का प्रयोग होने पर इसका रूप बनता है तमसा, और इसका तात्पर्य होता है तमह का मतलब होता है, तमस का मतलब होता है अंधकार।
न अव्यय पद है, निषेधात्मक अव्यय पद है, इसका तात्पर्य होता है नहीं। प्रकाशते मतलब प्रकाशित होता है। लोभात, लोभ मूल शब्द है, पंचमी विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है। त्यजति, त्यज धातु, लट लकार, प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है त्याग देता है या छोड़ देता है। मित्राणि मूल शब्द है मित्र, नपुंसक लिंग, प्रथम विभक्ति एवं द्वितीय विभक्ति बहुवचन का यह रूप है। संगात, संग मूल शब्द है, पंचमी विभक्ति एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है संगति से। स्वर्गम, स्वर्ग मूल शब्द है, द्वितीय विभक्ति एक वचन का यह रूप है। तो स्वर्ग, स्वर्गम मतलब स्वर्ग को, न नहीं, गच्छति गम धातु लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है। इसका तात्पर्य होता है जाता है। तो इस तरह से इस श्लोक में जो विभिन्न कठिन पद हैं और विभिन्न पद हैं उनका निर्माण कैसे हुआ, इसके बारे में हमने जानकारियां प्राप्त की। आइए अब इससे संबंधित कुछ प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जैसे संसारः इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। तो जब आप विभिन्न पदों के अर्थ भली भांति जब समझ जाते हैं तब इस तरह के विलोम या पर्याय जैसे प्रश्न पूछे जाते हैं या किसी शब्द का अर्थ पूछा भी जा सकता है। किसी परीक्षा में हो सकता है श्लोक का कोई एक शब्द लेकर उसके विभक्ति, वचन या धातु रूप या पुरुष, लकार, वचन को पूछा जा सकता है या शब्दार्थ भी पूछा जा सकता है। तो चूंकि आप भली भांति इसको जानते हैं इसलिए इसका सही सही उत्तर देने में आप समर्थ हो सकते हैं। तो यहाँ पर प्रश्न किया गया, संसारः इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। तो संसारः के अर्थ में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? लोकः, बिल्कुल सही। तो उत्तर देंगे तो संसारः इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति लोकः, ऐसा कह दीजिए, हो गया। ऐसे ही प्रश्न किया जा सकता है, अंधकारेण इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। तो क्या होगा उत्तर? हाँ बिल्कुल सही, तमसा। क्यों? क्योंकि तमस का मतलब होता है अंधकार, अंधकार में तृतीय विभक्ति लगा है और तमस में भी हम देखते हैं यहाँ तृतीय विभक्ति का प्रयोग हुआ है। तो इस तरह से अंधकारेण इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति तमसा।
पूछा जा सकता है, आगच्छति इति पदस्य विलोम पदम या विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम? अर्थात आगच्छति का मतलब क्या होता है? आता है। तो आता है कि विलोम के अर्थ में कोई पद इस श्लोक में प्रयुक्त हुआ है क्या? हाँ हुआ है। कौन सा है? बिल्कुल सही, गच्छति। तो आगच्छति इसका तात्पर्य होता है आता है। इति पदस्य विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति गच्छति। तो आगच्छति इसका विलोम पद क्या है? गच्छति। तो इस तरह से आप श्लोक से संबंधित किसी पद के रूप को पहचानने के लिए कहा जा सकता है, उसका उत्तर दे सकते हैं। पद के अर्थ को पूछा जाए उसका उत्तर दे सकते हैं। संधि समास से संबंधित प्रश्न पूछा जाए उसका रूप दे सकते हैं। क्रिया रूपों से संबंधित जो प्रश्न पूछा जाए उसका उत्तर दे सकते हैं। तो इस तरह से आप इस श्लोक के विभिन्न पदों को चूंकि भली भांति समझ गए हैं, इस आधार पर आप इसका सहज रूप में भावार्थ भी बता सकते हैं, अर्थ भी बता सकते हैं। आइए हम भावार्थ देखते हैं। अज्ञानेनावृत्तो लोकः, अर्थात अज्ञान से यह संसार व्याप्त है। इस संसार में जितने लोग हैं वे सभी अपने आप को श्रेष्ठ समझते हैं। क्या वास्तव में ऐसा है? क्या जो हैं वे सब कुछ जानते हैं, या उन्हें केवल अहंकार हो गया है, या वे जो जितना जानते हैं उसके आधार पर उन्हें लगता है कि वे सब कुछ जानते हैं? यह यह क्या है? यह अज्ञान है। तो अज्ञानेनावृत्तो लोकः, यह संसार जो है अज्ञान से, इसी प्रकार अज्ञान से आच्छादित है या व्याप्त है। तमसा न प्रकाशते, और चूंकि आप विज्ञान भी पढ़ते हैं, विज्ञान में आप जानते हैं यदि हम किसी वस्तु को देखते हैं या कोई वस्तु हमें दिखाई देती है तो क्यों दिखाई देती है? क्योंकि वहाँ प्रकाश की उपस्थिति है, इसलिए हम किसी वस्तु को देखने में समर्थ हो पाते हैं। यदि प्रकाश न हो तब की स्थिति में क्या हम देख पाते हैं? देखने में समर्थ हो सकते हैं? नहीं ना। तो वैसे ही यहाँ जो प्रश्न किया गया था, तमसा न प्रकाशते, युधिष्ठिर ने उत्तर दिया कि अंधकार से, अर्थात अंधकार होने पर प्रकाशित नहीं होता है, अर्थात कोई दिखाई नहीं देता है। आप देख लीजिएगा कभी, जब आप आंखें बंद कर लीजिए या प्रकाश की उपस्थिति ना हो या रात्रि का समय हो और उस समय आप अपने चारों तरफ अंधेला हो, उस समय आप किसी भी वस्तु को देख लें, अपना हाथ ही आगे करके देख लें, ये दिखाई देता है क्या? नहीं ना। तो इसलिए अंधकार के कारण से कोई वस्तु प्रकाशित नहीं होता है, अर्थात दिखाई नहीं देता है।
लोभात् त्यजति मित्राणि, लोभात् त्यजति मित्राणि, लोभ से मनुष्य अपने मित्रों को त्याग देता है। जब हम मित्रता की बात करते हैं तो यहाँ विश्वास की बात होती है। जो मित्र होते हैं, ध्यान दीजिएगा, संसार में जितने रिश्ते और नाते होते हैं, उन सभी नातों से, उन सभी संबंधों से मित्र का जो संबंध है यह बहुत अनोखा होता है और यह विश्वास के बल पर टिका होता है। लेकिन मित्र यदि लोभी हो, लालची हो, बुरी नियत रखने वाला हो, तब क्या कोई व्यक्ति उससे मित्रता करना चाहेगा? नहीं ना। तो इसलिए कहा गया कि लोभात् त्यजति मित्राणि, लोभ से मनुष्य मित्रों को त्याग देता है। संगात स्वर्गम न गच्छति, और संगति से, या कहें कि बुरी संगति से कोई भी व्यक्ति स्वर्ग नहीं जा सकता है। अर्थात इस संसार में जितने लोग हैं उनका जो कर्म है, वे अच्छे कर्म करते हैं तो कर्म उनका साथ देता है। यदि वो गलत कार्य करते हैं तो गलत कार्यों का भी फल हमको भोगना पड़ता है। हम जैसा कर्म करते हैं उसके आधार पर हमारे भाग्य का निर्धारण होता है। भाग्य के आधार पर कर्म का निर्धारण नहीं होता है। जो व्यक्ति जैसा कर्म करता है उसके अनुसार से वह उन्नति प्राप्त करता है। इसलिए कहा गया है संगात स्वर्गम न गच्छति, अर्थात संगति से कोई व्यक्ति स्वर्ग या अच्छी गति को प्राप्त नहीं करता है, अपितु इसके लिए कर्म की आवश्यकता होती है। तो बुरी संगति से कोई व्यक्ति स्वर्ग नहीं जाता है। तो ये श्लोक का भाव हुआ। आइए श्लोक का अर्थ देखते हैं। श्लोक है, अज्ञानेनावृत्तो लोकस्तमसा न प्रकाशते, लोभात् त्यजति मित्राणि संगात् स्वर्गम न गच्छति। अर्थात अज्ञान से संसार व्याप्त है तथा अंधकार से प्रकाशित नहीं होता है। लोभ के कारण मनुष्य मित्रों को त्याग देता है और बुरी संगति से स्वर्ग नहीं जाता है। तो इस तरह से युधिष्ठिर यक्ष के प्रश्नों का उत्तर देते हैं। युधिष्ठिर के प्रश्नों से संतुष्ट तो होते हैं यक्ष, लेकिन फिर वे प्रश्न करते हैं। प्रश्न करते हुए कहते हैं, क्या कहते हैं? तपः किं लक्षणं प्रोक्तं को दमश्च प्रकीर्तितः, क्षमा च का परा प्रोक्ता का च ह्री परिकीर्तिता। इस तरह से एक श्लोक के माध्यम से फिर से विभिन्न प्रश्न युधिष्ठिर के समक्ष, युधिष्ठिर के समक्ष यक्ष रखते हैं।
आइए श्लोक में जो कठिन पद हैं या संधियुक्त पद हैं, उन पदों का अर्थ समझने का प्रयास करते हैं। जैसे आप प्रथम पंक्ति में देख रहे हैं प्रोक्तम, यह शब्द कैसे बना? प्रधन उक्तम इति प्रोक्तम। यहाँ पर गुण स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। ऐसे ही दमश्च, दमः धन च, यहाँ विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। प्रोक्तम यह शब्द जो है, प्रधन उक्तम से बना हुआ यह शब्द नपुंसक लिंग एक वचन का शब्द है। इसी तरह से प्रोक्ता, यह आप देख पा रहे हैं नीचे की पंक्ति में लिखा हुआ है प्रोक्ता, यह पद प्रधन उक्ता, प्रधन उक्त धन टाप इति प्रोक्ता, या कहें कि प्रधन उक्त का यह स्त्रीलिंग एक वचन प्रथम विभक्ति एक वचन का यह रूप है। तो इस तरह से बना है प्रोक्ता, प्रधन उक्ता, यहाँ भी गुण स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। आइए विभिन्न शब्दों के अर्थों को पहचानते हैं या शब्दों के रूप को पहचानने का प्रयास करते हैं। तपः किम लक्षणम प्रोक्तम। तपस मूल शब्द है और इसका षष्ठ पंचमी षष्ठी विभक्ति, पंचमी विभक्ति और षष्ठी विभक्ति में रूप बनता है तपः। तपः किम लक्षणम प्रोक्तम। तो तप, तपः मतलब षष्ठी विभक्ति, तो तप का किम, किम शब्द है, इसका प्रथम विभक्ति एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है किम का मतलब होता है क्या, लक्षणम मतलब लक्षण, प्रोक्तम कहा गया है, को मतलब क्या, दमश्च, देखिए किम जो कहा गया है यह नपुंसक लिंग प्रथम व्यक्ति एक वचन का रूप है और कह जो कहा जा रहा है यह भी किम का रूप है, लेकिन पुल्लिंग प्रथम विभक्ति एक वचन का रूप है। तो को दमश्च प्रकीर्तितः, तो दमः यह भी षष्ठी विभक्ति का रूप है और इसका तात्पर्य होता है दमन का। को मतलब क्या, प्रकीर्तितः प्र धन कीर्ति, अर्थात यह जो शब्द बना है प्रकीर्तितः, इसका तात्पर्य होता है प्रसिद्धि। को दमश्च प्रकीर्तितः अर्थात दमन की प्रसिद्धि क्या है। क्षमा च का परा प्रोक्ता, क्षमा च च अव्यय पद है, इसका तात्पर्य होता है और का, यह किम का रूप है, स्त्रीलिंग प्रथम विभक्ति एक वचन का यह रूप है, इसका तात्पर्य होता है क्या। परा मतलब होता है अन्य, प्रोक्ता मतलब कहा गया है। क्षमा च का परा प्रोक्ता अर्थात अन्य क्षमा या श्रेष्ठ क्षमा किसे कहा गया है।
का च ह्री परिकीर्तिता। ह्री का मतलब होता है लज्जा, प्र, प्रकीर्तिता का मतलब होता है प्रसिद्ध, प्रसिद्धि, परिकीर्तिता मतलब प्रसिद्धि। तो इसकी क्या प्रसिद्धि अर्थात लज्जा की क्या प्रसिद्धि, इस तरह से कहा गया है। तो आइए यहाँ जो श्लोक के अर्थ को हमने समझा, श्लोक में जो संधियुक्त पद थे इनका अर्थ हमने देखा, श्लोक में जो विभिन्न पद हैं उनका शब्दार्थ हमने देखा। इसके आधार पर प्रश्न पूछा जा सकता है, जैसे प्रसिद्धि इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। तो प्रसिद्धि अर्थात प्रसिद्ध, इस अर्थ में कौन सा पद इस श्लोक में प्रयुक्त हुआ है, यह इसका तात्पर्य हुआ अर्थ। तो इसके आधार पर क्या है, उत्तर क्या होगा? कीर्ति। तो प्रसिद्धि इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति कीर्ति। आइए हम श्लोक का भावार्थ समझने का प्रयास करते हैं। तपः किम लक्षणम प्रोक्तम, तप का क्या लक्षण कहा गया है? को दमश्च प्रकीर्तितः, और दमन की क्या प्रसिद्धि है, अर्थात दमन से कैसे प्रसिद्धि हो सकता है, अर्थात हमें दमन किसका करना चाहिए, हम किसका दमन करें जिससे व्यक्ति की प्रसिद्धि हो। क्षमा च का परा प्रोक्ता, और परा क्षमा किसे कहा गया है। का च ह्री परिकीर्तिता, और लज्जा की क्या प्रसिद्धि है। तो इस तरह से यक्ष युधिष्ठिर के समक्ष विभिन्न प्रश्न रखते हैं। युधिष्ठिर उनका उत्तर देते हुए कहते हैं, क्या कहते हैं? वे कहते हैं, तपः स्वधर्मवर्तित्वं मनसो दमनं दमः क्षमा द्वंद्व सहिष्णुत्वं ह्रीर कार्य निवर्तनम। इस श्लोक में जो पद प्रयुक्त हुए हैं उन पदों में आप देख रहे हैं वर्तित्वम, यह पद कैसे बना है? यह वृत्त धातु है, इसमें ईण प्रत्यय के योग हुआ है और उसके साथ में फिर त्व इस तद्धित प्रत्यय का योग हुआ है और इस तरह से इसका रूप बना है वर्तित्वम। इसका तात्पर्य होता है रहना या बने रहना या अडिग रहना या विद्यमान रहना।
नीचे की पंक्ति में आप देख रहे हैं ह्रीर कार्य निवर्तनम, ह्री धन अकार्य निवर्तनम, ह्री अकार्य निवर्तनम, यहां पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। निवर्तनम यह शब्द कैसे बनता है? नि उपसर्ग है, वृत्त धातु है, ल्युट प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, नपुंसक लिंग एक वचन का यह रूप है। तो इस तरह से वृत्त धातु में जब ल्युट प्रत्यय, देखिए ध्यान दीजिएगा, विभिन्न प्रत्ययों में ल्युट प्रत्यय ऐसा प्रत्यय है जिसका प्रयोग जब किसी धातु के साथ होता है तब उसके साथ उपसर्ग का भी आगम होता है। आप जानते हैं प्रत्यय का योग धातु के पीछे किया जाता है, लेकिन जब ल्युट प्रत्यय का योग होता है तब धातु के पीछे इसका योग तो होता है, लेकिन साथ ही किसी उपसर्ग का आगम भी होता है, अर्थात उपसर्ग धन धातु धन ल्युट प्रत्यय। तो इस तरह से इसका रूप बनता है। तो यहाँ यह जो शब्द बना है निवर्तनम, तो वृत्त धातु है, इसमें नि उपसर्ग है और ल्युट प्रत्यय है। नि उपसर्ग, वृत्त धातु, ल्युट प्रत्यय, नपुंसकलिंग, एक वचन का रूप बनता है निवर्तनम। तपः, तपस मूल शब्द है, षष्ठी विभक्ति एक वचन का यह रूप है। आइए, मनसो यह शब्द आया है, मनसो दमनम, यहाँ पर संधि है। शब्द अलग अलग जरूर दिख रहा है, लेकिन यहाँ संधि है। संधि पदों को अलग करें तो रूप बनेगा मनसः धन दमनम, यहाँ विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ। मनसः यह शब्द कैसे बनता है? मनस मूल शब्द है, षष्ठी विभक्ति एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है मन का। तपः स्वधर्मवर्तित्वम शब्द के यह जो श्लोक है, इस श्लोक का हम भावार्थ समझने का प्रयास करते हैं। तपः स्वधर्मवर्तित्वम अर्थात स्वधर्म, स्व मतलब होता है अपना, धर्म अपने धर्म, वर्तित्वम मतलब बन रहना या बने रहना या अडिग रहना या विद्यमान रहना। स्वधर्म वर्तित्वम अपने धर्म पर अडिग रहना या विद्यमान रहना, बने रहना। तपः तप है, अर्थात अपने धर्म का पालन करना ही तप है।
हम जिस जाति एवं धर्म में हैं, जिस जाति एवं धर्म में हमारा जन्म हुआ है, उस जाति एवं धर्म का पालन करना ये क्या है? यही तपस्या है। यहाँ पर धर्म से तात्पर्य है कर्म से। तो हमें अपना जो कर्म है, अपना जो नेक कार्य है, अपने जो अच्छे कार्य हैं, उन कार्यों पर डटे रहना, या कहें कि हमें हमारा जो नियत कर्म है उन कर्मों को ईमानदारी से कर्तव्य निष्ठापूर्वक करना, यही तप है। तो तपः स्वधर्म वर्तित्वम, अपने धर्म पर डटे रहना, यही क्या है? यही तप है। मनसो दमनम दमः, और मन को नियंत्रण, दमन करना या नियंत्रण में रखना, यही क्या है? दमन है। अर्थात मनसो दमनम दमः, अर्थात मन को नियंत्रण में, देखिए मन बहुत चलायमान होता है, मन की गति वायु से भी तेज बताई गई है, तो इसलिए मन पर नियंत्रण यदि हम रखें तो हम अपना कर्म भी अच्छा कर सकते हैं। तो तन, मन और धन जो कहा जाता है, इन तीनों में से मन प्रमुख है, और मन को यदि हम नियंत्रण में रखें तो निश्चित में, निश्चित ही जीवन में हम सफलता या उन्नति प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए कहा गया मनसो दमनम दमः। विभिन्न परीक्षाओं में प्रश्न भी पूछा जा सकता है, केवल यह पद दिया जाए मनसो दमनम दमः अस्मिन् वाक्यस्य भावार्थम लिखत, अर्थात इस वाक्य का भावार्थ लिखिए, ऐसा प्रश्न पूछा जा सकता है। उत्तर क्या होगा? मन को वश में या नियंत्रण में रखना ही दमन है या दमन की विशेषता है। क्षमा द्वंद्व सहिष्णुत्वम, क्षमा द्वंद्व सहिष्णुत्वम, द्वंद्व कहा जाता है। द्वंद्व किसको कहते हैं? जब दो भाव एक साथ आए या विपरीत भाव जब एक साथ आते हैं और उनमें सहिष्णुत्वम अर्थात उनमें सामंजस्य स्थापित करना या कहें कि उनमें समभाव की स्थिति में रहना, जैसे सुख दुख, लाभ हानि, अच्छा बुरा, ये जो भाव हैं या सही गलत, ये जो विपरीत भाव वाले जो द्वंद्व हैं, इन भावों में समान भाव रखना यही पराक्षमा है। अर्थात इसमें जो व्यक्ति समभाव रखता है, चाहे अच्छा हो या बुरा हो, सुख हो या दुख हो, हर्ष हो विषाद हो, यही क्या कहलाता है? यही पराक्षमा कहलाता है। ये सात्विक व्यक्तियों की पहचान है।
ह्रीर कार्य निवर्तनम और न करने योग्य कार्य को त्याग देना ही लज्जा है। ह्री कहा जाता है लज्जा को। तो इस तरह से यक्ष के द्वारा जितने प्रश्न दिए पूछे गए युधिष्ठिर से, उन सभी प्रश्नों का उत्तर उन्होंने विनम्रता पूर्वक दिया और उन प्रश्नों के उत्तर से यक्ष संतुष्ट हुए और इस तरह से यक्ष युधिष्ठिर संवाद से पहले जो पांडवों के भाई अर्थात युधिष्ठिर के जो भाई वहाँ मूर्छित अवस्था में थे, अचेतावस्था में थे, वे पुनः जीवित हुए, चेतन अवस्था में आए। क्यों? क्योंकि यक्ष के सभी प्रश्नों का उत्तर युधिष्ठिर ने दिया और उन प्रश्नों से यक्ष संतुष्ट हुए। तो इस प्रकार से फिर पूरे पांचों भाई वहां चेतन अवस्था में आए और उस सरोवर का जलपान किए और वहां से फिर अपने गंतव्य की ओर आगे बढ़े। तो प्यारे बच्चों, ये हमारा पाठ था यक्ष युधिष्ठिर संवाद।